जैसे दोस्तों गणित का सवाल है दोस्तों, जैसे गणित का सवाल दिया हुआ है दोस्तों नंबर एक दिया है कि किसी वस्तु को चौबीस रुपये में बेचने पर उतने ही प्रतिशत हानि होती है जितने रुपये में वह वस्तु खरीदी गई थी, तो वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात करें। वस्तु का क्रय मूल्य निकालना है दोस्तों। तो हम लिखेंगे आंसर में बनाएँगे दोस्तों, लिखेंगे माना माना वस्तु वस्तु का क्रय मूल्य, माना वस्तु का क्रय मूल्य, माना वस्तु का क्रय मूल्य दोस्तों लिखेंगे एक्स रुपया है, एक्स रुपया। अब बोलता है दोस्तों कि चौबीस रुपये में बेचने पर, चौबीस रुपये में बोलता है चौबीस रुपये में बेचने पर उतने ही प्रतिशत हानि होती है। तो चौबीस रुपये में बोलता है दोस्तों, तो चौबीस जैसे चौबीस रुपये में बोलता है हानि होता है जैसे दोस्तों, जैसे x माइनस एक्स का का x माइनस एक्स का x प्रतिशत, क्योंकि पता नहीं है दोस्तों इसलिए हम इसको लिखें। अब दोस्तों आगे हम इसको सॉल्व करेंगे तो लिखेंगे चौबीस बराबर x इंटू एक्स का एक सौ, इस टाइप से दोस्तों हम इसको लिखेंगे। तो x गुना x करेंगे दोस्तों, या इसको हम ऐसे लिखेंगे कि x जैसे चौबीस लिखेंगे दोस्तों, इसको लिखेंगे कि x, जैसे यहाँ x minus है तो यहाँ लिखेंगे दोस्तों x माइनस एक्स का एक एक सौ या x लिखेंगे दोस्तों, फिर यहाँ लिखेंगे या चौबीस बराबर x माइनस एक्स स्क्वायर बटा एक सौ, इस टाइप से दोस्तों इसको हम लिखेंगे। अगला लिखेंगे दोस्तों, जैसे हम सॉल्व अगर करेंगे तो लिखेंगे इसको दोस्तों लोग जैसे या इसको ऐसे लिखेंगे चौबीस बराबर एक सौ, ये एक सौ गुना एक्स तो एक सौ एक्स माइनस एक्स स्क्वायर बटा एक सौ, या इसको लिखेंगे दोस्तों ऐसे कि एक सौ गुना चौबीस करेंगे दोस्तों, तो एक सौ गुना चौबीस करेंगे तो चौबीस सौ बराबर हो जाएगा दोस्तों एक सौ एक्स माइनस एक्स स्क्वायर, इस टाइप से हम लिखे इसको दोस्तों। आगे अगर लिखेंगे दोस्तों तो हो जाएगा जैसे इसको लिखेंगे हम तो लिखेंगे एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर लिखेंगे दोस्तों माइनस एक सौ एक्स, एक सौ एक्स लिखेंगे दोस्तों, एक सौ एक्स आप प्लस लिखेंगे चौबीस सौ बराबर जीरो। अब इसका दोस्तों अगर हम निकालेंगे तो इसको सॉल्व करेंगे तो लिखेंगे दोस्तों इसको जैसे या एक्स स्क्वायर माइनस इसको लिखेंगे दोस्तों हम तो इसको करेंगे जिसे इसका खंडन करेंगे। तो जैसे चालीस एक्स और माइनस साठ एक्स प्लस चौबीस सौ एक्स बराबर ज़ीरो। कॉमन लेंगे दोस्तों तो हो जाएगा एक्स एक्स माइनस चालीस माइनस साठ लिखेंगे दोस्तों तो हो जाएगा एक्स माइनस चालीस, यही आ जाएगा बराबर ज़ीरो। इस टाइप से दोस्तों ये हुआ। अब इससे आगे जैसे यहाँ पे दोस्तों लिखा, जैसे यहाँ दिया हुआ है एक्स इंटू एक्स माइनस चालीस और माइनस साठ इंटू एक्स माइनस चालीस बराबर ज़ीरो, इसको लिखे। अब आगे हो जाएगा दोस्तों, इसमें से कॉमन लेंगे तो लिखेंगे हम दोस्तों यहाँ पे कि जैसे या एक्स माइनस चालीस और एक्स माइनस साठ इक्वल ज़ीरो। तो एक्स बराबर हो जाएगा दोस्तों जैसे एक्स माइनस चालीस बराबर ज़ीरो और एक्स माइनस साठ बराबर ज़ीरो। तो एक्स बराबर चालीस और एक्स बराबर साठ। इस टाइप से दोस्तों हमारा दो आंसर आया। या तो यहाँ लिखेंगे एक्स बराबर एक्स बराबर चालीस या एक्स बराबर साठ होगा, आंसर होगा दोस्तों। हम यहाँ एक्स बराबर लिख देंगे चालीस और साठ, इस टाइप से आंसर होगा दोस्तों। इस टाइप से हमने एक सवाल को सॉल्व किया दोस्तों। अगला सवाल देखते हैं। जैसे जैसे क्वेश्चन दिया हुआ दोस्तों, कहता है कि सबसे बड़ी भिन्न कौन सी है। तो हम जानते हैं दोस्तों पाँच बटा आठ, सात बटा बारह, नौ बटा चौदह और बारह बटा उन्नीस। इसमें सबसे बड़ी भिन्न अगर हम देखेंगे दोस्तों तो हम ऐसे भी देख सकते हैं पाँच बटा आठ बराबर हम लिखेंगे, इसको कटाएंगे तो जैसे जीरो पॉइंट आठ छः के अड़तालीस, आठ दूना सोलह, आठ पंचालीस। दूसरा अगर हम चेक करते हैं दोस्तों, जैसे एक का हुआ सात बटा बारह का अगर देखते हैं दोस्तों तो इसका होता है जीरो और बारह पंचे साठ, जीरो दशमलव पाँच, बारह पंचे साठ और बारह अठे छियानवे तीन, इस टाइप से होगा दोस्तों। तीसरा अगर देखते हैं नौ बटा चौदह तो इसका हो जाएगा दोस्तों, इसे नौ बटा चौदह होगा तो इसका जैसे जीरो पॉइंट छः चार तीन। और उसी टाइप से दोस्तों अगला देखते हैं जिसे बारह बटा उन्नीस दिया है तो हम देखते हैं कि जीरो पॉइंट छः तीन दो इस टाइप से कटेगा, पॉइंट में आएगा दोस्तों। तो हम पॉइंट में देखते हैं तो हम ये देखते हैं दोस्तों कि जैसे हमारा ये वाला सही है, बड़ा है तो लिखेंगे ये, जैसे ये सही है दोस्तों तो लिखेंगे नौ बटा चौदह बड़ा भिन्न है, यहाँ लिखेंगे बड़ा भिन्न भिन्न है। इस टाइप से दोस्तों हमारा ये आंसर हुआ, इस टाइप से हमारा ये आंसर हुआ दोस्तों। जैसे तीन नंबर क्वेश्चन दिया है दोस्तों, कहता है कि एक लड़का अपने साइकिल से 10 किलोमीटर की दूरी 12 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से तय करता है तथा फिर 12 किलोमीटर की गति की दूरी 10 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से तय करता है करता है तो पूरी यात्रा में उसकी औसत गति क्या है? इस टाइप से दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है, इस टाइप से क्वेश्चन दिया हुआ है। हम इसको सॉल्व करें तो लिखेंगे दोस्तों औसत गति, औसत गति, औसत लिखेंगे गति, औसत गति दोस्तों हम लिखेंगे औसत गति बराबर कुल, कुल लिखेंगे कुल दूरी बटा कुल समय, कुल समय, इस टाइप से लिखेंगे दोस्तों। बराबर लिखेंगे दोस्तों दस और जोड़ बारह, इस टाइप से लिखा जाता है दोस्तों। फिर लिखेंगे दोस्तों दस बटा बारह और जोड़ बारह बटा दस, इस टाइप से इसको हम लिखेंगे। उसके बाद दोस्तों हम लिखेंगे <clears throat> बारह और दस बाईस बटा लिखेंगे दोस्तों बारह दस बाईस। फिर लिखेंगे दोस्तों जैसे बारह बारह और दस का जैसे एलसीएम अगर निकालेंगे दोस्तों तो बारह, जैसे इसको हम लिखेंगे बारह और दस, तो बारह दस का एलसीएम हो जाएगा दो छः बारह, दो पंचे दस, यानी छः दूना बारह पंचे साठ हो जाएगा दोस्तों। इसको बारह पंचे साठ, दस पचे पचास और जोड़ दस छः के साठ यानी बचा के बहत्तर, इस टाइप से दोस्तों आएगा। और जैसे आगे होगा दोस्तों लिखेंगे बाईस बटा दो और सात पाँच बारह, एक सौ बाईस बटा साठ, इस टाइप से दोस्तों अगर हम सॉल्व करेंगे तो लिखेंगे बाईस, इस टाइप से लिखेंगे बाईस गुना, यहाँ लिखेंगे दोस्तों जैसे बाईस गुना यहाँ पे लिखेंगे साठ, जैसे यहाँ हो जाएगा दोस्तों बाईस गुना साठ बटा एक सौ बाईस। अब क्या करें दोस्तों, इसको कटा देंगे, तीस से हो जाएगा और ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे जैसे तीस हो जाएगा और ये हो जाएगा दोस्तों दो छः बारह, दो एक दो इकसठ, बाईस गुना तीस बटा इकसठ, इस टाइप से होगा दोस्तों। <clears throat> बराबर हो जाएगा दोस्तों द्वितीय छः और द्वितीय छः, इतना इतना। अब हो जाएगा दोस्तों, अगर कटाएंगे इसको तो इतने इस चीज़ अगर कटाएंगे दोस्तों तो हो जाएगा दोस्तों दस दशमलव आठ, यानी दस दशमलव आठ इसका आंसर हो जाएगा किलोमीटर प्रति घंटा आंसर होगा दोस्तों। इस टाइप से दोस्तों इसका आंसर होगा। मैंने तीन सवाल को सॉल्व किया दोस्तों। अगला सवाल जैसे है, जैसे अगला सवाल दोस्तों दिया है, कहता है कि यदि चावल का मूल्य 20 प्रतिशत कम हो जाए तो व्यक्ति एक सौ रुपया में दो किग्रा चावल अधिक खरीद सकता है, तो चावल का घटा हुआ मूल्य क्या होगा? इस टाइप से दोस्तों दिया हुआ है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे दोस्तों, कुछ लेंगे नहीं, हम डायरेक्ट लिखेंगे यहाँ पे दोस्तों चावल के मूल्य में जैसे मान लिया जाए कमी एम प्रतिशत, तो हम यहाँ लिखेंगे दोस्तों जैसे चावल के मूल्य पर कमी लिखेंगे दोस्तों, जैसे हम एम मान लेंगे, एम एम मान लेते हैं कमी होने पर, कमी एम, और अगर कोई व्यक्ति एक्स रुपया में वाई किग्रा चावल अधिक खरीदता है, जैसे मान लिया जाए, जैसे कोई व्यक्ति कोई व्यक्ति एक्स रुपया में, जैसे एक्स रुपया में एक्स रुपया में वाई किग्रा वाई किग्रा दोस्तों चावल अधिक खरीदता है, खरीदता खरीदता है, अधिक खरीदता है, इस टाइप से दोस्तों अधिक खरीदता है। तो हम तो हम लिखेंगे दोस्तों जैसे ऐसे बना सकते हैं एम, जैसे मान लेंगे बटा एक सौ गुना एक्स बटा वाई, एक्स बटा वाई ऐसे लिखेंगे दोस्तों, बराबर हम लिखेंगे जैसे पहले क्या होता है बीस प्रतिशत और एक सौ रुपया में दो किग्रा अधिक वो चावल खरीद लेता है, तो एक्स बटा वाई या लिखेंगे दोस्तों जैसे बीस बटा एक सौ आ गुना एक सौ बटा दो किग्रा अधिक खरीदता है। हम इसको सॉल्व करेंगे दोस्तों तो ये और ये कट गया, ये और ये दस हो जाएगा। तो जैसे हम लिखेंगे दोस्तों यहाँ पे, जैसे हम यहाँ पे लिख देंगे दोस्तों, जब कटाएंगे इसको तो ये जाएगा दस। तो इस टाइप से दोस्तों हम लिखेंगे यहाँ पे जैसे दस, दस रुपया प्रति किग्रा, दस रुपया प्रति किग्रा, इस टाइप से दोस्तों हमारा ये आंसर हो जाएगा। इस टाइप से दोस्तों हमने हमने दोस्तों चार सवाल। और जैसे पाँच नंबर सवाल है दोस्तों, बोल रहा है कि एक पहिया अट्ठासी किलोमीटर की दूरी को दूरी को तय करने में एक हज़ार घूर्णन करता है तो पहिए का व्यास क्या होगा? पहिए का व्यास बोलता है निकालने के दोस्तों, लिखेंगे यहाँ पे, लिखेंगे पहिए का व्यास, यहाँ लिखेंगे दोस्तों, तो यहाँ हम लिखेंगे कि पहिए का व्यास बराबर हम होता है दोस्तों दूरी बटा दूरी बटा घूर्णन की संख्या, दूरी बटा घूर्णन घूर्णन की संख्या, घूर्णन की संख्या, घूर्णन की संख्या और गुना पाई, इस टाइप से लिखेंगे दोस्तों। घूर्णन की संख्या बटा पाई बराबर हो जाएगा दोस्तों अट्ठासी गुना एक हज़ार और गुना सात बटा एक हज़ार, एक हज़ार गुना हो जाएगा दोस्तों एक हज़ार गुना बाईस, पाई का मान बाईस बटा सात हो जाएगा। अब ये एक हज़ार एक हज़ार कट जाएगा दोस्तों, बाईस का बाईस, बाईस चौके अट्ठासी, इस टाइप से होगा दोस्तों। अब क्या होगा, चार गुना सात बराबर हो जाएगा दोस्तों अट्ठाईस मीटर। इसका आंसर यही हुआ दोस्तों, अट्ठाईस मीटर। तो हमने दोस्तों पांच सवाल को सॉल्व किया दोस्तों, हमने ये पांच सवाल को सॉल्व किया। इसके आगे और भी सवाल करेंगे नेक्स्ट वीडियो वीडियो में दोस्तों। इससे thank you, धन्यवाद दोस्तों।